नरसिंगपुर जुले के श्रम जीवी पत्रकार संग ने पत्रकार हितों को ध्यान में रखते हुए अपने प्रदेश अध्यक्ष श्री नवनीत काबरा जुलाध्यक्ष पंडित भागिरत तिवारी के मार्ग दर्शन में पत्रकार साथियो सहित होशंगबाद संसदिये शेत की कलपना करते हुए बताया उनके संसदिय शेत्र में पॉलेथिन के प्रदूशन से मुक्त रखने की अपील के साथ ही प्रदूशन मुक्त 50,000 थेले बाठे गए ताकि लोगों में जागरुकता पूर्बक पॉलेथिन मुक्त का अपना संदेश पहुंच सके वहीं दूसरी औ बढ़ती हुई आबादी जनसंख्या विस्पोर्ट पर चर्चा करते हुए बताया कि वो संसद सत्र में भी कोशिश करेंगे कि बढ़ती हुई अबादी को इध्यान में रखते हुए जल्द से जल्द जनसंख्या नियंतरन कानून लागु किया जाए सांथी ग्यापन सौप ने आए सभी पत्रकारों को पॉलिथिन मुक्त समाज की अपील के साथ प्रदूशन मुक्त थेले भी दिये गए हम लोगों ने मेंबरन प्रश्डेंट को दिया और बीच बीच में मानी प्रदान मंत्री जी से बात करते रहते थे इस 15 अगस्त को लाल किले की प्राचीर से प्रदान मंत्री जी ने जन संख्या पर चंता व्यक्त की है हम ये मान कर चल रहे हैं कि वो सुब दिन आने वाला है जब इस देश में प्रदान मंत्री जी जन संख्या वाले इशू को भी लीड करेंगे जिस तरह उन्होंने स्वच्ता अभियान को लीड किया है पॉलूशन फ्री कंट्री पॉलिफिन फ्री कंट्री इस तरह से जनसंख्या का भी मुद्दा जो है प्रदान मंत्री जी ने टेक अप किया है मुझे लगता है परणाम जल्दी एक अच्छे परणाम देश में आने वाले हैं आएगे पत्रकार संग्ठन का उद्दे से यह होता है कि पत्रकार के हितों के लिए उतकी काम करता है पिछले दुन में अन्य समस्यां के लाब एक समस्या जो मूलूप से बड़ आगे आई है वो यह है कि एक जो हम लोग विज्यापन देते हैं उसमें जीएश्टी लगने लगा है जो विज्यापन दाता से लिया जाता है उसमें जीएशटी के मार के कारण कहीं experiencing हमारा पत्रकार साथी विज्यापनों में प्रभावित होता है और विग्यापनों की संख्या या उनकी जो amount जो होता है वो कहीं कम हो जाता है तो ये सरकार के बास जा रहा है तो पत्रगारों के साथ ही क्यों है पत्रगार जो जहनित के लिए समाचित के लिए काम करता है उसी पर ये वार क्यों है उसी पर ये चोट क्यों तो एक तो विश्य ये था कि ये जिएश्टी जो है पग्यापनों पर लगती है ये हटाई जाना चाहिए दूसरा जो अकबारों को कागज सरकार के द्वारा प्राप्त होता है या वो बाहर से खरीदता है उस पर कस्टम डूटी भी लग रही है और उस पर जिएश्टी भी लग रहा उसके कारण वो अकबार जो है अल्टीमेटली महंगा हो जाता जिसकी चोट अल्टीमेटली नीचे के लेविल के पत्रगारों पर भी आती है तो हमारा ये कहना था कि हम लोग जब समाजित और जनित के लिए काम करते हैं हम सासन प्रशासन और जन्ता की बीच की कड़ी के रूप में काम करते हैं तो हम पर ये सरकारी चोट क्यों तो इसका निराकर्ण किया जाना चाहिए और पूरे प्रदेश में हमारे प्रादिशिक संहिठन के आभान पार पूरे प्रदेश में सारे सांसुदों को हम प्रधान मंत्री के नाम का ये ग्यापन देकर ये मांग कर रहे हैं कि अकबारों पर कागच पर लगने वाली कस्टम ड्यूटी और जीस्टी को खत्म किया जाए और विग्यापनों पर लगने वाली जीस्टी को भी